किया किसान भाई ओ आप भी चाते हो कि हमारी जो गेओं की फसल है वो दोड़े वो भागे इतनी स्पीड से चले इतनी बड़िया बढ़वार करे के हमारी कलपना से भी बाहर हो जाए तो आज आपको ये वीडियो देखनी बहुत जुरूरी है और वीडियो को स्किप ना किया करें आपको जब लगता है कि मैंन पॉइंट आगे तो उसके बाद स्किप कर देते हो आगे वीडियो को देखते नहीं हो ऐसा नहीं होता है कई बार लाश्ट कुएंट तक भी वीडियो बहुत कीम्ती होती है क्यूंकि कई बार लास्ट में जाके बदे बी हम कुछ ऐसी ची बात करें कि गेहूं को दोड़ाने की बात करें कि गेहूं की फसल एतनी अची चले कि देखते ही देखते हफ़ते दस दिन में बहुत अच्छी बढ़वार उसकी हो जाए अच्छा उतपादन आए तो आपको तीन चीजे जुरूरी नोटी सरक नी चाहिए किसान भाईयों गेऊं में हम क्या करते हैं कि बहुत सारे फटिलाइजर खा दें जो है उपर डालते जाते हैं उसके बावजुद हमारी फसल बढ़वार नहीं करती है कई बार बहुत सारे फंगिसाइड भी हम कर देते हैं लेकिन फिर भी वो बढ़वार नहीं कर पा रही होती है इसके कई कारण हो सकते हैं किसान भाईयों अच्छे उत्पादेन के लिए अच्छी बढ़वार के लिए हमने तीन चीजे नोटिस रखनी है सबसे जरूरी होता है कि उसके अंदर समय समय के उपर पानी की सिंचाई होना जरूरी सिंचाई की कमी नहीं होनी चाहिए और पानी अति अधिक भी नहीं लगाना चाहिए दूसरा मेजर पॉइंट होता है उसके अंदर फर्टीलाइजर की खादों की जो है मिस्रन की सही उप्योकत मात्रा दे देना लेकिन ये दोनों चीजे होने के बावजू जब हमारी फसल नहीं बढ़ रही होती है तो किसान बड़ा परेशान होता है दुकानों पर जाता है बहुत सारे फटीलाजर पे फटीलाजर बांद कर दे दिये जाते हैं लेकिन जो मेजर तीसरा पॉइंट है उसके हम बात करेंगे यही पॉइंट वो होता है जो आपकी फसल की बड़वार नहीं होने देता है किसानवायों वो होती है रूट के अंदर जड़ों के अंदर फंगस और दिमक ये बहुत बड़ा कारण होता है दिमक बहुत सारी होती है जो कुछ एकादी जड़ को काट देती है बाकी कुछ जड़ें जो है चलती रहती है इसलिए पूरी सभी जड़ों का एक साथ जो है विकास नहीं करने के कारण जो फसल का येलोपन नहीं जाता है फसल का पिलापन नहीं जाता है और उसके अंदर जो फंगस होती है वो रूट के अंदर जड़ों में फंगस लग जाती है इसलिए जड़ है रूट है वो सही खाद का मिसरण नहीं ले पाती है और ना लेने के कारण जो गेहूं की जो बड़वार है वो रुक जाती है गेहूं में पीलापन जो है वो कंटीन की होगी है उस वक्त जब पहली सिंचाई हम लगब 30-35 दिन बाद या 40 दिन बाद जब गेहूं की सिंचाई करते हैं तो आपको फर्स्ट टाइम उसके अंदर नीचे जो कलोरो की मात्रा दे देनी चाहिए एक लीटर प्रती एकड़ के हिसाब से और आदा किलो कार्ब पी है सल्फर है जिंक है इनकी मात्रा भी देनी बहुत जरूरी होती है अच्छी बढ़वार के लिए दूसरी सिंचाई के बाद जो तीसरी सिंचाई होती है उसमें आपने फिर यही चीज़ एक बार फिर रिपीट करनी है एक लीटर कलोरो रूट में नीचे दे दे और और चैनल को सब्सक्राइब कर ले बेल आइकन को प्रेस कर ले तांके आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके चलते हैं एक सान भाईयो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और अची जानकारी के साथ तब तक दीजे जाज़त जय हिंद बंदे मात्रम